Hello friends, welcome back to my YouTube channel J to Z kitchen. आज हम बनाने वाले हैं सूजी का बहुत ही मज़ेदार और बिल्कुल दानेदार सा halwa जो मोस्टली navratri में बनाया जाता है। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है 1 कप चीनी और थोड़ा सा दूध, उसमें मैंने Keshar भिगो लिया है, 4 से 5 इलायची, घी और Dry fruits. इसके साथ ही मैंने ले लिया है सूजी जो दाने वाला है। इसके बाद हमने ले लिया एक कढ़ाई। कढ़ाई में हमने ऐड कर लिया है घी को और घी में हम फटाफट से Dry fruits को ड्राई रोस्ट कर लेंगे और फिर इसे हम 1 से 2 मिनट लगेंगे इसे रोस्ट करने में। फ्रेंड्स, आप जो भी नट यूज़ करना चाहें कर सकते हैं, बस इसे हमने जो है रोस्ट करके ऐड करना है ताकि जो इससे है इससे फ्लेवर बहुत ही इनहेंस होके आता है। तो हमारा ड्राई फ्रूट जो है वो रोस्ट हो चुका है। इसके बाद हमने बाकी बचा हुआ घी इसमें ऐड कर दिया है और इसके बाद हमने इसमें ऐड कर दिया है इलायची और इसके साथ ही हमने इसमें ऐड कर दिए है सूजी को। अब हम सूजी को बहुत ही अच्छी तरह से इसमें इसकी भुनाई कर लेंगे। फ्रेंड्स, इसे हमने जो है करीब 5 से 7 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे इसे भून लेना है। फ्रेंड्स, पहले तो ये घी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा और उसके बाद जो है इसका घी रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाएगा। तो देख सकते हैं इसने घी को बहुत ही अच्छी तरह से छोड़ दिया है और जो हमारी सूजी है वो काफ़ी हद तक फूल चुकी है और बहुत ही अच्छी तरह से भुनाई हो चुकी है। इसका कलर भी बहुत ही प्यारा आ गया है। तो इसके बाद फ्रेंड्स, अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी और पानी को ऐड करने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए 2 से 3 मिनट तक और कुक कर लेंगे। फ्रेंड्स, इसे हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा सूख जाएगा तो वो अच्छा नहीं लगता है। और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे चीनी को और चीनी को भी हम अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे 1 मिनट तक कुक कर लेंगे। फ्रेंड्स, चीनी जो है वो भी पिघलने के बाद इसमें काफ़ी हद तक इसका मॉइस्चर छूटेगा। इसके बाद फ्रेंड्स, आप इसमें हम अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें इसके ऊपर से ऐड कर देंगे Dry fruits जो हमने ड्राई रोस्ट करके रखा हुआ था। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे Keshar वाला दूध, उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे 2 मिनट तक और कुक कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप इसे navratri में भी बनाएं और जब भी आपको कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप ये फटाफट से बनाकर खा सकते हैं या फिर अपने मेहमानों को खिला सकते हैं। फ्रेंड्स, अब ये काफ़ी अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ ड्रॉप्स केवड़ा Water के। इससे जो है इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तो इसे ऐड करने के बाद इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसे गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं कितना मज़ेदार और कितना दानेदार हमारा जो suji ka halwa है वो बन के रेडी हो चुका है। तो आइए फ्रेंड्स, हम इसे सर्व कर लेते हैं। इसे सर्व करने के लिए मैंने लिया एक बाउल और बाउल में मैंने इसे सर्व कर लिया है। तो फ्रेंड्स, इसे आप देख के बता सकते हैं कि ये कितना यमी और कितना मज़ेदार बन के रेडी हुआ है।
तो आप भी फ्रेंड्स इसे ज़रूर बनाएं, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में इंजॉय करें। साथ ही कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं फिर एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। बाय।